तो आज का एपिसोड फिर से लाया है हम एंडर्ट के बाद काफी प्रॉब्लम जाहर ती तो में प्रॉब्लम जो मैं इसमें डिसकस करने वाला हूं वह यह है कि काफी लोग रिपोर्ट कर रहे हैं कि हमें फोन जो है एंडोइड की अपडेट के बाद शटडाउं हो जाता है और कभी camera photo कि तो शर्ड़ान हो जाता है कभी वैसे ही पड़ा पड़ा शर्ड़ान हो जाता है तो इससे काफी प्रवलम आती है फिर स्टार्ट होता फोन तो काफी दिक्कत आ रही है लोगों को अगर आपका ऐसा ही कुछ प्रॉब्लम है तो इसमें आज फोकस करेंगे अगर आप नए चैनल पर सब्सक्राइब कर लें तो स्टार्ट करते हैं आप आज का वीडियो और टेक आपका फोन टारन आफ हो रहा है अपने आप इसके दो कारण हो सकते हैं तो दोनों डिसकस करेंगे वन इस हाडवेर एंड सबसे पहले हाडवेर में इस प्रॉब्लम का कारण बनती है बैटरी का अटैश्मेंट आपके फोन के साथ मजबूत नहीं होना मतलब लूज होना विट टाइम या कुछ जटके से या फोन की गिरने से क्या होता है कि यह जो कनेक्शन है आज कल तो पहले तो बैटरी में से बाहर निकलाती थी तब इस प्रॉब्लम नहीं ही आती दी लेकिन आजकल के में बैटरी फिक्स होती है फिर भी अगर फोन गिर जाया या कुछ प्रॉब्लम हो जाए किसी भी करनद से वह अगर कनेक्शन हिला हुआ तब भी यह अपने आप टरन ओफ वाला प्रॉलम आता है का यह Everywhere का वेला इश्यू है तो इसको कैसे करना आपने आप उस्पेस ऍखेसे करेंगे कि यह इस्षय दूट तो आपने द powin सबॉर हों तो आप ने अपने फोन झाट आथ के साथ ऐसे टाइप करना है ऐसे करने से अगर आपका फोन स्विच्छ नाफ उस तो यह उसको प्रड़ेट करने का तरीका है इसका अजस्मेंट नहीं सकते तो आपको यह जो अटेच्मेंट है यह लूज है आपकी यह आपको हाड़वेर महाँ पर ले जाना पड़ेगा और उसमें इसको टाइट करोना पड़ेगा नाउं कमिंग टू सौफ्ट्वेर एक ऐ Android 10 की अपड़ेट के बाद सौफ्ट्वेर की वजह से हमारा फोन अपने आप सविच आफ हो रहा है तो उसका एक पहले मैं बहुत ही आसान तरीका सबको बता चुका हूं कि आपने हाड रिसेट करना मतलब की फैक्टरी रिसेट कर देना उसके बाद काफी प्रॉब्लम आप प्रॉब्लम तो जो चीजें जरूरत की है बिल्कुल इस फोन को चलाने के लिए वही अन होगी इससे आपको फैदा क्या होगा इससे आपको यह फैदा होगा जब आप सेफ मोड में इसको अन कर लेंगे तब आपने प्रॉब्लम चेक करनी है कि अगर आपको वही सेम आपको क्लीर हो जाएगा कि कौन सी आपने ऐसी डाली है जिसमें वाइरस है या ठीक नहीं है जिसकी वज़ासी यह स्विच आफ हो रहा है क्योंकि सॉफ्ट्वेर में जब प्रॉब्लम आती है तो दो कारण है उसके या तो कोई आपके फोन में वाइरस है या कोई आपने कैसी आप इंस्टॉल कर लिए जो खुदी वाइरस है या वाइरस में डाल रही है तो वह चैक करने के लिए आपको यह सेफ मोड में आपड़ेगा कैसे से मोड में आपको स्क्रीन पर दिखाता हूं अभी बहुत सिंपल है आपको सिरफ जैसे मैं आपको बताऊंगा स्क्री सब्सक्राइब करने इसके बाद अपना यह पासवर्ट बूचेगा और अब यह जब फोन रिस्टार्ट होगा तो यह सेफ मोड में होगा तो जैसी से मोड में फोन स्टार्ट होता है आपको चेक करना है वह चीज़ कि आपका फोन अब यह सेफ मोड में बूट हो रहा है त आपको पता लग जाएगा किस एप की वज़े से वो प्राउब्लम आई है क्योंकि कोई भी आप नहीं चले उस टाैम और प्राउब्लम आहिए तो वह आपको सेफ मोड में जाके वह आप हटा देनी है डिलीट कर देनी है तो जैसे आप डूमी एप यह प्राउब्लम हो जाई आपको सब्सक्राइब है जैसे मेरा फोन सेफ मोड में अन्लॉक हो चुका है नीचे लिखा वार है सेफ मोड तो सेफ मोड में फोन आपका स्टार्ट होगा कि इसमें आपकी देखें शिरफ जरूरी आप खुलेंगी बाकी सारी आप्स आपकी बंद रहेंगी तो जो बिल्कुल एसेंशल एकसे इसमें आपने फिर चेक करना कि आपका फोन स्टार्ट रिस्टार्ट वाला प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा अगर आपको सेफ मोड में वह प्रॉब्लम नहीं आ तो इसका मतलब यही है कि जो आपने आप इंस्टॉल की थी उसकी वैसे प्रॉब्लम आए थी तो वह आप जापकर डिलीट करें और डेफिनिल्टी फिर जब आप इसको आफ करेंगे तो यह डेफिनिल्टी आपके नौर्वन बोड में आउन होगा तो वह आपको पसंद आयागा वीडियो अगर आपको कोई भी स्वाल कोई भी क्वेश्चन इससे रेटेट आपके दिमाग में है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखें मैं डेफिनिल्टी आपका रिप्लाय करूंगा थैंक्यू बेर मैच